हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
गडकरी का Modi पर निशाना, बोले अगर कोई जाति की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूंगा। हम जातिवाद में यकीन नहीं करते हैं। मुझे नहीं पता कि आप क्या हैं, लेकिन हमारे पांच जिलों में जातिवाद की कोई जगह नहीं है। मैंने सभी को चेतावनी दी हुई है कि अगर कोई जाति की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूंगा। ये बयान है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी, जो पिछले कई दिनों से ऐसे बयान देते हुए नजर आ रहे हैं, जिससे बीजेपी की मुश्किल खड़ी हो गई है। दरअसल केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी पुणे के पिंपरी चिंचवाड़ ने पुनरुत्थान समरसता गुरुकुलम की ओर से आयोजित एक कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे थे, जहां उन्होंने कहा कि समाज को आर्थिक और सामाजिक समानता के आधार पर साथ लाना चाहिए। इसमें जातिवाद और सांप्रदायिकता की कोई जगह नहीं होनी चाहिए। इसके बाद उन्होंने साफ कहा कि मेरे क्षेत्र में जातिवाद की कोई जगह नहीं है, क्योंकि मैंने सभी को चेतावनी दी हुई है कि अगर कोई जाति की बात करेगा तो मैं उसकी पिटाई कर दूंगा। गडकरी का ये बयान खूब सुर्खियां बटोर रहा है। इसके पीछे वजह यह भी है कि उनसे पहले उन्होंने एबीवीपी के पूर्व सदस्यों के सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा था, बीजेपी कार्यकर्ताओं को कई लोग मुझसे आकर कहते हैं कि वो पार्टी और देश के लिए अपना जीवन समर्पित करना चाहते हैं। वो बताते हैं कि उन्होंने अपनी दुकान बंद कर दी क्योंकि वो ठीक से नहीं चल रही थी। मैं कहता हूं कि पहले अपनी घरेलू जिम्मेदारी, बीवी, बच्चे, परिवार, संपत्ति को संभालना चाहिए। जो ऐसा नहीं कर सकता वो देश क्या संभालेगा। बता दें कि इससे पहले भी गडकरी ने बयान देते आ रहे हैं, जिनका ताल्लुक पीएम Modi से समझा जाता है। कुछ दिनों पहले ही उन्होंने कहा था कि लोगों को सपना दिखाना अच्छी बात है, पर झूठे सपने दिखाने वाले नेताओं को जनता पीटती भी है। इससे पहले वो गरीबी, बेरोजगारी पर अपनी ही सरकार पर सवाल उठा चुके हैं। हालांकि वो सीधे पीएम Modi का नाम नहीं लेते, लेकिन चुनाव सरगर्मी के बीच उनके सारे बयान उन्हीं की ओर जरूर इशारा करते हैं।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।